अगर छोटी सी भूख हो और कुछ खाने का फटाफट मन करता है और अगर घर में चावल पहले से बने रखें या नहीं भी बने हैं तो आप इसे फटाफट उबाल के तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं आज आपके लिए लाई हूँ फटाफट बनने वाली छोटी भूख की रेसिपी, हेल्दी टेस्टी पुलाव, जो कि आप इसे फटाफट बनाकर तैयार कर पाएंगे पाँच से सात मिनट में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई मैंने पहले से ही चावल को उबाल लिया था और उबाल कर रखा हुआ है। तो यहाँ पर हम चलेंगे केवल फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पर गैस पर मैंने रख दी है एक कढ़ाई, तेल डाल दिया है हमने यहाँ पर। और उसके बाद मैंने इसमें दो लौंग, दो काली मिर्ची और थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा मैंने इसमें डाल दिया है। इसके बाद हमने जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो गया और चटकने लगे हमारे काली मिर्च लौंग, उसके बाद हमने ऐड कर दिए हुए कटे हुए प्याज, लंबे लंबे स्लाइस में कटी हुई शिमला मिर्च, गाजर और एक हरी मिर्ची। तो स्वाद अनुसार मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से दो से तीन मिनट में हम इसे पका लेंगे और तीन से चार मिनट ही हम इसे पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। अगर हम इसे ज़्यादा पका देंगे तो जो वेजी का जो टेस्ट है वो चेंज हो जाता है। तो और पुलाव में या फिर आप कोई भी मंचूरियन वाली चीज़ें लेते हैं या फिर चाइनीज़ चीज़ें लेते हैं तो उसमें थोड़ी सी वेजी जो होती है वो थोड़ी सी कच कच्चेपन पे होती है, तो वही टेस्ट अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैंने इसे और भी हेल्दी टेस्टी पौष्टिक बनाने के लिए डाल दिया है आठ दस काजू। ये भी अच्छे से ऑयल में फ्राई हो जाएंगे। तो ये लीजिए हमारा जो प्याज और सारी वेजी है वो अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, पक चुकी हैं और आप इसका कलर टेक्सचर भी देख सकते हैं। तो ये बिल्कुल भी कच्ची नहीं है और ना ही ज़्यादा गली हुई है, तो परफेक्ट है। और यहाँ पर मैंने पहले से राइस को उबाल के रखा था, तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर जो उबला हुआ राइस है उसमें ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर दिया। लेकिन हम हैं इंदौरी, इसे और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए पोहे या फिर पुलाव में डालते हैं एक चम्मच शक्कर। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच शक्कर ऐड कर दी है। उसके बाद इसे और भी ज़्यादा खास टेस्टी बनाने के लिए डाला है Schezwan fried rice. इस मसाले को डालने के बाद आपको कोई भी मिर्ची मसाला धनिया डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इससे ही हमारा जो fried rice veggie pulao बनने वाला है वो टेस्टी मज़ेदार बनने वाला है। और आप इसे गर्मा गर्म सर्व करिए हरे धनिए के साथ, सैलेड के साथ, कुकुम्बर के साथ, कैरेट के साथ, तो या फिर आप इसे ऐसे भी इंजॉय करिए। तो छोटी भूख हो या बड़ी डिनर या लंच में आप इसे कभी भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगता है, टेस्टी सा हेल्दी टेस्टी पुलाव। इसे और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए आप डाल सकते हैं कटे हुए पनीर के टुकड़े। तो ये लीजिए हमारी झटपट सी रेसिपी बनकर तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व करिए। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह की नई नई रेसिपी आने पर सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। बाय बाय।